हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने adsens account में बैंक डिटेल को किस तरीके से लिंक करेंगे। अब क्या होता है कि जो प्रोसेस होता है कि आपने adsens account क्रिएट कर लिया, आपने अपना प्रूफ दे दिए, आपके एड्रेस पे पिन आ गया, आपने वो भी वेरीफाइड कर लिए। अब लास्ट जो बचता है वो रहता है कि आपके adsens account को bank account से लिंक करना रहता है, तभी तभी आपके अकाउंट में डायरेक्टली पैसा आएगा। ये ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है, इसमें सिर्फ Swift code का एक प्रॉब्लम रहता है, वो भी मैं इसमें आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आप उसको सॉल्व करेंगे। आपको कोई टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ Swift code जो होता है वो ज़रूरत पड़ती है जब हम किसी बाहर कंट्री से पैसे मंगाते हैं अपने अकाउंट में, तो Swift code की ज़रूरत पड़ती है। वो अप, वो Swift code के ज़रिए ट्रांसफ़र होकर पैसा हमारे अकाउंट में आता है। आप कहीं भी हो, किसी भी जगह पर हो और किसी भी बैंक में आपका अकाउंट हो तो आप उसका Swift code आप खुद से निकाल सकते हैं। आपको आपको बैंक में कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप तो वो बहुत ही ध्यान से देना पड़ता है। अगर तो उसमें अगर कुछ गलती रह गई तो हमारा फिर पेमेंट आ नहीं पाता है अपने अकाउंट में। ये जो वीडियो है ये Monetization Process का लास्ट वीडियो है जो मैं प्लेलिस्ट में डाल दूंगा। प्लेलिस्ट बना के रखा हूँ मैं Monetization Process का। आप स्टार्टिंग से करने वाले हैं कि अगर आपका रिसेंटली 1000 सब्सक्राइबर हुआ है और 4000 वॉच आवर पूरा हुआ है तो आप प्लेलिस्ट में जाके मेरा पूरा वीडियो देख सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा और आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि आपको किस किस तरीके से क्या क्या करना है। तो चलिए गाइस मैं आपको ले चलता हूँ स्क्रीन की तरफ और वहाँ मैं आपको अच्छे तरीके से बताता हूँ कि आपको किस तरीके से फिल करना है। मेरा भी अभी फिल करना बाकी था तो मैं भी अपना फिल कर देता हूँ और आपको दिखा भी देता हूँ, तो इससे आपको समझ में भी आ जाएगा कि आपको किस तरीके से फिल करना है और मेरा भी काम हो जाएगा। तो चलिए फिर आपको ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जाएंगे adsens account में। तो इस तरीके से आपका adsens account खुलेगा। फिर आपको यहाँ पर जाना है थ्री डॉट्स पे, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जाना है पेमेंट्स में। पेमेंट्स में जब क्लिक करेंगे आप तो आपका पेज कुछ इस तरीके से खुलेगा। तो अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको bank account डिटेल डालना है। जैसे ही आपका होता है हंड्रेड डॉलर तो आपके अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर दिया जाता है पैसा। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड पेमेंट मेथड, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है सिंपली। जब क्लिक करेंगे तो आपका ये जो पेज है इस तरीके से खुलेगा। ये फॉर्म को आपको फिलअप करना है, यही सबसे मेन रहता है। इसमें आपने अगर कोई गलती कर दी है तो फिर मुश्किल हो जाती है, आपका पैसा आ नहीं पाता है आपके अकाउंट में। तो ये तरी तो इसको आपको अच्छे तरीके से फिल करना है। तो जैसा मैं आपको बताऊं फिल करने का, सेम वैसा ही करें आप तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो जैसे कि तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखेगा बेनिफिशियरी आईडी। तो यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ऑप्शनल, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। ओके, ये ऑप्शनल है तो इसकी ज़रूरत नहीं है आपको कुछ करने की। तो उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है नेम ऑन bank account. जो भी bank account आप देने वाले हैं उसमें नाम जैसा लिखा हुआ है एज it is आपको नाम यहाँ पे वैसा लिख देना है।
उसके बाद यहाँ पे लिखना है बैंक नेम, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है। उसके बाद यहाँ पे लिखना है I F S C code लिखना है इसके अंदर, जो आपके पासबुक में ही लिखा हुआ रहता है I F S C code, वो आपको यहाँ पे लिख देना है, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी। अब जो ये आता है Swift code का, तो इसमें परेशानी होती है और इसमें लोग समझ नहीं पाते हैं कि यहाँ पे मैं डालूँ कैसा, क्योंकि ये जो है ये पासबुक में लिखा हुआ नहीं रहता है, आप कहीं भी ढूंढेंगे आपको नहीं मिलेगा। तो ये आपको ऑनलाइन निकालना पड़ता है। आप चाहे तो अपने बैंक में जाके भी मालूम कर सकते हैं, वहाँ भी आपको बता देंगे। और अगर आपको नहीं बताता है कोई या फिर नहीं रहता है मालूम, और या फिर आपका जो ब्रांच है उसमें Swift code नहीं है, तो आपके ब्रांच का जो मेन ब्रांच है ना, उसका आपको Swift code इसमें डाल देना है। ये बस इसलिए डालते हैं कि ताकि वो पैसे ट्रांसफ़र होके अपने अकाउंट में आता है, इसलिए यहाँ पे ये Swift code लगता है। और उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है अपना अकाउंट नंबर, उसके बाद फिर से अकाउंट नंबर रिटाइप करना है। उसके बाद ये दो ऑप्शन आता है जिसमें बोला जाता है आस्क your bank. तो यहाँ पे आपको कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, आपको कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है आपको, बस उसको ऐसे ही छोड़ देना है। तो गाइस मैं यहाँ पे अपना बैंक डिटेल सब कुछ डाल देता हूँ और Swift code भी डाल देता हूँ, लेकिन Swift code किस तरीके से निकालना है वो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो आपको जाना है नए पेज पे, नए पेज पे गए, यहाँ पे आपको टाइप करना है Swift code, ओके, सिर्फ ये टाइप कर देना है। जब ये टाइप करेंगे तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे, तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे और यहाँ पे जो ये है find Swift code all banks है ना, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फिर नीचे जाना है और यहाँ पे आपको आपसे पूछ रहा है आपको किस कंट्री का Swift code चाहिए, तो यहाँ पे आपको सर्च करना है इंडिया, आप जहाँ के भी हैं। ये, ये आया इंडिया Swift code, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये हो गया। अब इसके बाद फिर आपको नीचे जाना है और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिख के आ रहा है सेलेक्ट your bank here, तो यहाँ पे हम बैंक सेलेक्ट कर लेंगे, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितने भी बैंक है उसका पूरा लिस्ट आ जाएगा। तो जैसे कि मेरा जो बैंक है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, तो मैं यहाँ पे State Bank of India search करूँगा। आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है तो आप वो बैंक यहाँ पे सर्च करेंगे। तो मैं यहाँ पे State Bank of India search कर लेता हूँ। ये आ गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब उसके बाद, अब उसके बाद नीचे आना है। अब यहाँ पे आके आपको अपना ब्रांच सर्च करना है। अगर आपका यहाँ पे ब्रांच नहीं मिल रहा है तो उसका जो हेड ब्रांच है उसी बैंक का आपको फिर वो सर्च करना है। तो मैं यहाँ पे अपना ब्रांच कर लेता हूँ सेलेक्ट, ये मैंने कर लिया थाने।
ओके, अब ये भी हो गया। अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आ गया मुझे। हो सकता है कि आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन आए, क्योंकि यहाँ पे तीन Swift code दिया गया है अलग-अलग के लिए। ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे ब्रांच के लिए है, वागले इंडस्ट्रियल स्टेट थाने के लिए है। तो चलो हम वहाँ पे नहीं रहते हैं, तो हम यहाँ पे जो थाने का जो मेन ब्रांच है इसका हम Swift code यहाँ से निकालना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का Swift code यहाँ पे देखने मिल जाएगा, इंडिया का, थाने का, और ये है मेन ब्रांच का। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं आप भी अपने बैंक का Swift code इस तरीके से। तो ये जो है, ये जो है ये Swift code है जो आपको वहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसको टाइप कर देता हूँ मैं अपने adsens account में। ये जो है Swift code यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, वही ये डाल दिया मैंने। इसको फिर से आपको रिकन्फर्म कर लेना है कि सही है कि नहीं है। और उसके बाद, उसके बाद मैं यहाँ पे सारा डिटेल डाल देता हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पे अपना डिटेल डाल दिया है, name, bank name, I F C code और Swift code, account number, ये सब मैंने डाल दिया है। ये डालने के बाद यहाँ पे टिक रहेगा, ओके। और उसके बाद यहाँ पे आके इसको सेव कर लेना है यहाँ से। तो ये इस तरीके से लिंक हो गया आपका bank account AdSense account से। तो अब आपका जो पेमेंट है आपके bank account में डायरेक्टली आ जाएगा। तो अब क्या होता है कि जैसे ही आप ये करते हैं वैसे ही आपको एक मेल भी आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे एक मेल आ चुका है, तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ये यहाँ पे एक मेल आ चुका है, इसको मैं यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये एक मेल आ जाता है google adsense की तरफ से, प्राइमरी पेमेंट मेथड चेंज करके। तो यानी कि आपका ये जो है ये सेटअप पूरा हो चुका है। तो गाइस आपने देखे कि किस तरीके से फिल करते हैं, बहुत ही इजी था फिल करना। तो इस तरीके से आप अपने बैंक डिटेल को adsens account से लिंक कर सकते हैं और अपना पेमेंट bank account में ले सकते हैं। तो I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे, और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।